अगर आपको एटॉमिक थ्योरी याद हो तो आपको ये क्वेश्चन बहुत ईजी लगेगा। एटॉमिक थ्योरी स्टार्ट कहाँ से हुई थी? चाचा से हुई थी, डाल्टन चाचा। इन्होंने एटॉमिक थ्योरी, एटॉमिक सिद्धांत दिया था। सिद्धांत इनका बिल्कुल फर्जी था, बिल्कुल गलत था, लेकिन इनकी एक बात बहुत सही थी। इन्होंने कहा था कि एटम को आप डिवाइड नहीं कर सकते, जबकि ये बात आज के युग में आकर के वो भी फेल हो गई, क्योंकि एटम को तोड़ दिया गया, सब atomic particles, electron, proton, neutron, mesons, pi particles. और अब तो ये भी यहाँ तक की हद आ चुकी है कि अब तो न्यूक्लियस को भी डिवाइड करने की तैयारी चल रही है। तो ये उस वक्त सही थे अपने ज़माने में, इन्होंने राज कर लिया अपनी थ्योरी दे करके, बहुत टाइम तक इनकी वाहवाही हो गई थी, लेकिन इन्होंने ये कह दिया था कि एटम को आप डिवाइड नहीं कर सकते। सबसे पहले ये इनसे भी पहले हिंदुस्तान के एक महर्षि थे, आश्रम में बैठ के उन्होंने बोल दिया था कि एटम वो होता है जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते, लेकिन उनका कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं था तो उनका नाम नहीं लिया जाता, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर आज भी पढ़ाया जाता है, उनका नाम है महर्षि कणाद। तो उन्होंने कहा था कि एटम को अगर आप तोड़ने की कोशिश करोगे तो टूटेगा नहीं। अगर आपके पास चौक है उसको घिसते चले जाओ, घिसते चले जाओ, घिसते चले जाओ, लास्ट में एक फाइन पार्टिकल्स बचेगा जिसको आप और नहीं घिस सकते, तो वो फाइन पार्टिकल ही कहलाता है एटम, उसको आप और डिवाइड नहीं कर सकते। तो उन चाचा की बात तो किसी ने नहीं सुनी, लेकिन इनकी बात सुन ली, इन्होंने भी यही बोल दिया कि एटम को आप डिवाइड नहीं कर सकते, indivisibility का रूल दे दिया। तो यही पूछा जा रहा है कि भाई indivisibility का रूल किसने दिया, तो यह है डाल्टन। और आपको पता होना चाहिए रदरफोर्ड ने न्यूक्लियस की खोज की थी और बोहर का एटॉमिक मॉडल भी बहुत फेमस है। आगे चलते हैं।